हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग Polity का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, प्रेसिडेंट राष्ट्रपति। दोस्तों, प्रीलिम्स का एग्जाम हो चाहे मेंस का, इस टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो मैंने प्रीवियस ईयर्स पेपर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और फैक्ट्स हैं सबको इस वीडियो में इनकॉर्पोरेट किया है। प्लीज वीडियो के अंत तक बने रहें और आपका कोई भी कमेंट हो, फीडबैक हो तो जरूर सजेस्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं। यूनियन एग्जीक्यूटिव का part president, vice president, prime minister, council of ministers और अटॉर्नी जनरल होते हैं। और इनका जो मेंशन किया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 5 में आर्टिकल 52 से लेकर 78 में इनके बारे में लिखा है, यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में। प्रेसिडेंट जो है वो इंडिया के हेड कहलाते हैं और वही इंडिया के फर्स्ट सिटीजन यानी पहले नागरिक के रूप में जाने जाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन में बढ़ने से पहले मैं आपको प्रेसिडेंट से रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स बता दूं, जैसे कि आर्टिकल 53 में executive power of the union के बारे में लिखा है। इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट जो है आर्टिकल 54 में मेंशन्ड है। Manner of election of president मतलब प्रेसिडेंट के इलेक्शन का क्या तरीका होगा वो आर्टिकल 55 में लिखा है। 56 में बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। 56 में लिखा हुआ है term of office of president, राष्ट्रपति के कार्यालय में उनका टेन्योर क्या होगा। 57 में ये लिखा है कि वो री इलेक्ट हो सकते हैं, यानी उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होती है। तो मैं आपको बता दूं कि यूएसए में जैसे प्रेसिडेंट दो बार से ज्यादा इलेक्ट नहीं हो सकते, वैसे इंडिया में नहीं है। यहाँ पे एन नंबर ऑफ टाइम्स कोई भी व्यक्ति प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शन में खड़ा हो सकता है और इलेक्ट हो सकता है, री इलेक्ट हो सकता है। आर्टिकल 58 में qualifications for election as president के बारे में लिखा है। 59 में प्रेसिडेंट के ऑफिस के कंडीशंस के बारे में लिखा है और 60 में ओथ या अफर्मेशन के बारे में लिखा है। ओथ मतलब शपथ, राष्ट्रपति जो शपथ लेते हैं उसके बारे में आर्टिकल 60 में है। ये एग्जाम में कई बार आ जाता है। 61 भी आ जाता है कई बार पेपर में। Procedure for impeachment of the president मतलब राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है उनके रिमूवल के लिए, वो उसका जो प्रोसीजर है वो आर्टिकल 61 में मेंशन्ड है। 62 में ये लिखा है कि time of holding the election to fill the vacancy in the office of president and the term of office of person elected to fill the casual vacancy. जो टाइम है इलेक्शन होल्ड करने का, अगर प्रेसिडेंट के ऑफिस में वैकेंसी हो गई है तो वो क्या है, वो 62 में मेंशन किया हुआ है। और 63 में ये लिखा है जब कभी भी प्रेसिडेंट कैजुअल वैकेंसी होगी प्रेसिडेंट के ऑफिस में तो वाइस प्रेसिडेंट उनकी जगह एक्ट करेंगे प्रेसिडेंट के तौर पे, यानी प्रेसिडेंट का जो फंक्शन है वो डिस्चार्ज करेंगे कौन, वाइस प्रेसिडेंट। उपराष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति का काम करेंगे। और जब कभी भी राष्ट्रपति अब्सेंट हो गए अपने ऑफिस में तब उपराष्ट्रपति ये काम करेंगे। ये आर्टिकल 65 में लिखा है, इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लेंगे। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, ठीक है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें। तो constitutional position of the president में हम लोग देखते हैं कि प्रेसिडेंट जो एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव है, जबकि रियल एग्जीक्यूटिव जो है इंडिया में प्राइम मिनिस्टर के पास होता है और प्राइम मिनिस्टर जो है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के हेड हैं। तो real executive council of ministers के पास है, जिनके हेड प्राइम मिनिस्टर है और प्रेसिडेंट नॉमिनल एग्जीक्यूटिव कहलाते हैं। अब क्या है, प्रेसिडेंट को आर्टिकल 74 के अनुसार अपने पावर्स और फंक्शंस का एक्सरसाइज काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स मतलब मंत्रिमंडल के एड एंड एडवाइस सलाह पर ही करना होता है। किनको? प्रेसिडेंट को। आर्टिकल 79 जो है वो ये कहता है कि लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट ये तीनों मिलाकर पार्लियामेंट कहलाता है। ठीक है, ये कौन कहता है? आर्टिकल 79। यानी कि संसद का भाग जो है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा तीनों सम्मिलित रूप से होते हैं, ऐसा आर्टिकल 79 कहलाता है, कहता है। इसका मतलब पार्लियामेंट में अकेले केवल लोकसभा और राज्यसभा नहीं होते, बल्कि प्रेसिडेंट भी पार्लियामेंट का ही पार्ट है। सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को देख लें। देखिए, फर्स्ट प्रेसिडेंट हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और उन्होंने 3 बार सर्व किया। और जो नीलम संजीव रेड्डी हैं उन्होंने कभी वाइस प्रेसिडेंट के ऑफिस को होल्ड नहीं किया, वो डायरेक्टली प्रेसिडेंट के रूप में ही इलेक्ट हुए। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो हैं उनको फिलोसोफर किंग या फिलोसोफर रूलर के नाम से भी जाना जाता है। जब 1954 में भारत रत्न अवार्ड इंट्रोड्यूस हुआ था पहली बार इंडिया में, उस वक्त डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भारत रत्न का अवार्ड दिया गया था और उनके साथ अवार्ड, अ, पाने वाले सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन भी थे। वीवी गिरी जो हैं वो ट्रेड यूनियन मूवमेंट से एसोसिएटेड रहे थे और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो इलेवेंथ प्रेसिडेंट हैं, ग्यारहवें राष्ट्रपति हैं भारत के, उनको मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता था। ठीक है, अब जस्टिस एम हिदायतुल्ला जो है एकमात्र ऐसे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं जिन्होंने राष्ट्रपति के तौर पर 1969 में काम किया था। प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए आखिर क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वो आर्टिकल 58 में लिखी हुई है, आप देख लें। प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट कोई भी है, राष्ट्रपति के लिए अगर कोई चुनाव में उम्मीदवार खड़ा हो रहा है तो इस, इसके लिए क्या-क्या शर्तें पूरी करनी है। वो भारत के नागरिक होने चाहिए, सिटीजन ऑफ इंडिया। उन्होंने 35 साल की एज यानी 35 इयर्स की एज कंप्लीट कर ली हो। तीसरा, वो लोकसभा के एमपी मतलब लोकसभा के मेंबर बनने के लिए जो, अ, क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो होल्ड करते हो। प्लस वो कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड नहीं करते हो। या ऑफिस ऑफ प्रॉफिट क्या है? लाभ का पद, चाहे भारत सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो, या लोकल या म्युनिसिपल अथॉरिटी हो, या उनके कंट्रोल में कोई, अ, पद हो, वो उस पे, अ, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के तौर पर र-, राष्ट्रपति का जो कैंडिडेट है, जो मतलब प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट है, वो कभी होल्ड नहीं करें। यहाँ पर ध्यान रहे कि मंत्री पद जो है वो राष्ट्र, वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के कैटेगरी में नहीं आता है। उसी तरह गवर्नर, प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट का जो पद है वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के कैटेगरी में नहीं आता है। ठीक है, अगली बात ये कि प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट जो कोई भी होंगे उनको भारत के किसी भी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में, यानी कि किसी भी संसदीय क्षेत्र में, उनको इलेक्टर के तौर पे यानी वोटर के तौर पर रजिस्टर होना अनिवार्य है। और जब कभी प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट जो है, ठीक है, आपके, अ, कैंडिडेट खड़े होंगे तो आप ध्यान रखें, आप प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट जो है, अ, सॉरी, प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट जो है वो नॉमिनेशन पेपर जो है अपना जब भी साइन करेंगे तो एटलीस्ट 50 इलेक्टर्स प्रपोजर्स के रूप में साइन करेंगे नॉमिनेशन पेपर को, और 50 इलेक्टर्स जो है सेकेंडर्स के रूप में साइन करेंगे। ठीक है, तभी कोई प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के लिए अपना नॉमिनेशन पेपर साइन करेगा।
ठीक है, अब इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट के बारे में आर्टिकल 54 में मेंशन है। क्या मेंशन है? जो प्रेसिडेंट जो है वो इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं। ठीक है, किसके द्वारा? By the members of electoral college consisting of elected members of both the houses of parliament. यहाँ ध्यान रहे, इलेक्टेड मेंबर्स लिखा हुआ है, यानी कि जो भी संसद के आपके सदस्य हैं, एमपी हैं, वो सारे एमपी चुने हुए होने चाहिए। मतलब नॉमिनेटेड एमपी नहीं होने चाहिए, वो नॉमिनेटेड एमपी इलेक्टोरल कॉलेज का पार्ट नहीं होंगे, वो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में वोट देने के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। उसी तरह जो राज्यों की विधानसभा है, स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली, उनके जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं यानी कि एमएलए हैं, वो एमएलए इलेक्टेड वाले ही एलिजिबल होंगे वोटिंग के लिए प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में। उसी तरीके से दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर, तीनों में आपको पता ही है, ये तीनों ऐसे यूनियन टेरिटरी हैं जहां लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो यहाँ के जो इलेक्टेड मेंबर हैं वो भी एलिजिबल होंगे राष्ट्रपति के चुनाव में वोट करने के लिए। ठीक है, अब ध्यान रहे आपको कि यहाँ नॉमिनेटेड मेंबर्स जो पार्लियामेंट के हैं वो नॉमिनेटेड मेंबर्स एलिजिबल नहीं होते, चाहे वो पार्लियामेंट के हों या लेजिस्लेटिव असेंबली के हों। साथ साथ कोई भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली अगर भंग हो गई हो, डिसॉल्व हो गई हो, तो उसके जो मेंबर होंगे, एमएलए होंगे, वो भी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में वोट करने के लिए क्वालिफाई नहीं होंगे। एक और चीज बता दूं कि जो भी मेंबर हो, चाहे इलेक्टेड हो या नॉमिनेटेड हो, वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के हों तो एलिजिबल नहीं हो। मतलब, मतलब ये हुआ कि विधान परिषद के कोई भी सदस्य, मतलब MLC, member of legislative council, Vidhan Parishad के कोई भी सदस्य, चाहे वो चुने हुए हों, इलेक्टेड हों या नॉमिनेटेड हों, वो एलिजिबल नहीं होते प्रेसिडेंट के इलेक्शन में वोट करने के लिए। अब manner of election of president article 55 के तहत क्या कहता है? जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कहता है कि there shall be uniformity as far as practicable in the scale of representation of the different states at the election. देखिए, चुनाव में हर राज्य के बीच, हर राज्यों का जो रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए वो यूनिफॉर्म होना चाहिए। तो इस यूनिफॉर्मिटी के लिए, इस यूनिफॉर्मिटी के लिए एक फॉर्मूला बनाया गया। वो फॉर्मूला जो है on the basis of population of each state determine किया गया है। मतलब हर एक राज्य का, हर एक, हर एक राज्य की क्या जनसंख्या होगी, उस जनसंख्या के आधार पर वहां के, मतलब उस राज्य के एमपी और एमएलए के वोट की वैल्यू डिटरमाइन की जाती है। ठीक है, अब जो एटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है हमारा, जो चौरासीवां संविधान संशोधन अधिनियम है 2001 का, उसी में ये डिसाइड हो गया कि 1971 का जो सेंसस हुआ था, 1971 की जो जनगणना हुई थी, तब के सेंसस का जो पॉपुलेशन फिगर था हर एक राज्य का, हर एक स्टेट का, वही for the purpose of calculation of value of votes for the presidential election use होता रहेगा। जब तक राष्ट्रपति के चुनाव के लिए जब भी डाटा लिया जाएगा तो कैलकुलेट हम लोग किस अनुसार करेंगे, 1971 के सेंसस के अनुसार करेंगे। कब तक?
2026 तक, 2026 तक के लिए ये नियम बनाया गया। अब देखिए फॉर्मूला है क्या, जो number of votes of elected MLA हैं पहले वो देख लेते, वो कैसे निकालते हैं। हर एक स्टेट का population upon number of elective seats of that particular state assembly. देखिए अब अगर आंध्र प्रदेश के केस में लेंगे into one thousand, into one thousand, ये जो है ये इंटू है, इंटू वन थाउजेंड। देखिए इलस्ट्रेशन के लिए एक एग्जाम्पल के लिए आंध्र प्रदेश का एग्जाम्पल लिया है यहाँ पे। आंध्र प्रदेश का एग्जाम्पल 1971 सेंसस के अनुसार दो करोड़ अठहत्तर लाख पाँच सौ छियासी है, two crore seventy eight lakhs five hundred eighty six. और वहाँ के जो इलेक्टिव सीट्स हैं, मतलब विधानसभा की सीटें जो है वो 175 है, 175। तो अगर आपको number of votes for each MLA निकालना है तो फॉर्मूला क्या कहता है आपका, population of the state upon number of elective seats of assembly into 1000। तो आप यहाँ क्या, क्या कीजिए, two crore seventy eight lakhs five hundred eighty six upon one thousand into one seventy five करेंगे तो one five eight point eight six, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली इसको राउंड ऑफ करेंगे तो 159 आ जाएगा। तो इसका मतलब आंध्र प्रदेश के हर एक एमएलए के वोट की जो वैल्यू है वो 159 होगी। अब देख लीजिए, अगर 159 जो है एक एमएलए के नंबर ऑफ वोट हैं, मतलब उनकी जो वैल्यू है, तो अगर टोटल वैल्यू ऑफ वोट्स आपको निकालने के लिए कहा जाए तो आप कैसे निकालेंगे? टोटल वैल्यू ऑफ वोट्स के लिए आप फॉर्मूला लगाएँगे number of elective seats and that assembly into, यानी multiplied by number of votes for each member. तो देखिए number of elective seats Andhra Pradesh का अगर एग्जांपल लें तो कितना है आंध्र प्रदेश में 175, तो इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये जो आपके हर एक एमएलए की वोट की वैल्यू आई तो 159 आई। तो आपका टोटल कैलकुलेशन करेंगे आप तो कितना आ जाएगा 27,825। तो इस तरह से 27,825 जो है आंध्र प्रदेश की टोटल वैल्यू ऑफ वोट्स है एमएलए की। अब सवाल यह है कि value of vote of an MP क्या है। मान लीजिए कोई एमपी, चाहे वो राज्यसभा के इलेक्टेड एमपी हों या लोकसभा के इलेक्टेड एमपी हों, उनकी जो वैल्यू ऑफ वोट होगी वो क्या होगी। तो देखिए total value of votes of all MLAs of all the state legislative assemblies पहले निकाल ली जाती है, यानी कि भारत में जितने भी राज्य हैं उनकी जितनी भी विधानसभाएँ हैं, ठीक है, उन सब के स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के जितने भी एमएलए हैं उन एमएलएज के वोट्स की टोटल वैल्यू निकाल लिया आपने और निकाल के अपॉन कर दिया, यानी डिवाइडेड बाय कर दिया number of elected members of parliament. तो आप बताइए इस वक्त एमपी कितने हैं इलेक्टेड भारत में? तो लोकसभा में 543 हैं और राज्यसभा में 233 हैं, तो टोटल कितने हुए 776 टोटल एमपी जो इलेक्टेड हैं, चुने हुए हैं। तो अगर आपको वैल्यू ऑफ ईच वोट निकालना होगा तो अभी अगर मैं आपको एक फिगर बता रहा हूं, जो total value of votes of all MLAs of the state legislative assemblies है ना, ये है आपका five lakhs forty three thousand two hundred thirty one. तो इसको डिवाइड कर दीजिए आप 776 से, तो आ जाएगा आंसर आपका seven hundred point zero three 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 nine nine. तो इसका मतलब इसको राउंड ऑफ करेंगे तो 700 आ जाएगा। तो जो total value of votes of parliament आप निकालेंगे वो आएगा आपका 776 इंटू 700, यानी five lakhs forty three thousand two hundred. अब जो total number of votes of the elector of the presidential election अगर आपको देखना है तो देखिए हाल फिलहाल में जो इलेक्शन हुआ जिसमें श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जो हैं वो भारत की राष्ट्रपति बनी हैं, उनके बारे में, उनका जो इलेक्शन हुआ है, ठीक है, उस इलेक्शन में इलेक्टर की जो डिटेल है वो मैंने यहाँ पर मेंशन की है। देखिए इलेक्टर्स में एमएलए 4033 थे, एमपी 776 थे। तो अब आप ये कहेंगे कि जे एंड के के एमएलए क्यों नहीं लिए गए 90, तो इसलिए नहीं लिए गए क्योंकि जे एंड के में अभी चुनाव नहीं हुआ है, ठीक है। अब क्या है, टोटल 4809 इलेक्टर्स ने भाग लिया, जिसमें एमपी थे आपके 776 और एमएलए थे आपके 4033 यानी 4033। तो टोटल वैल्यू ऑफ वोट्स निकाली जब गई, एमएलए की आई 5,43,231 और एमपी की आई 5,43,200, तो टोटल ये वैल्यू आ गई 10,86,431। अब देखिए जो सीक्रेट बैलेट के थ्रू ही वोटिंग होती है, ईवीएम में, ईवीएम से वोटिंग नहीं होती है इसमें प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, ये बैलेट पेपर के जरिए होती है और सीक्रेट बैलेट यहाँ पर यूज किया जाता है। एग्जाम में कई बार आ जाता है कि बताइए प्रेसिडेंट का इलेक्शन का क्या सिस्टम है, तो सिस्टम में आप लिखेंगे system of proportional representation by means of single transferable vote, यही एग्जाम में आता है, ठीक है। अब देखिए जो डिटेल प्रोविजन है वो इलेक्शन कैसे होगा, कैसे कराया जाएगा, वो presidential and vice presidential elections act 1952 में लिखा है और उसके तहत ही रूल्स बनाए हुए हैं। वो रूल्स क्या हैं, the presidential and vice presidential election rules 1974। इसके अंदर डिटेल्ड प्रोविजन लिखा हुआ है कि चुनाव कैसे होगा प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का। अब देखिए रूल 17 जो है उसमें क्लियर जो है डिटेल्ड मैनर ऑफ वोटिंग जो है प्रोविजंस लिखे हुए हैं। एक बात और, बैलेट पेपर में कहीं इलेक्शन सिंबल जो है यूज नहीं होता है। जैसे आप ईवीएम में या फिर बैलेट पेपर में जब आप जाते हैं वोटिंग के समय, इलेक्शन के समय, तो आपको सिंबल दिखता है, पार्टी सिंबल। पॉलिटिकल पार्टी का कोई सिंबल बैलेट पेपर में नहीं होता है राष्ट्रपति के चुनाव में। अब एक बात और, जो भी व्यक्ति प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के तौर पर नॉमिनेशन फाइल करने के लिए जाते हैं उनको पंद्रह हजार रुपए की सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा करनी होती है, 15,000 की सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा करनी होती है नॉमिनेशन पेपर के साथ में। और ये सिक्योरिटी डिपॉजिट काट ली जाती है, मतलब वापस नहीं दी जाती है। कब? जब वो इलेक्ट नहीं होते, वो अगर मान लीजिए चुने नहीं जाते तो उनकी वो पंद्रह हजार रुपये की सिक्योरिटी डिपॉजिट काट ली जाएगी, वापस नहीं दी जाएगी, फोरफीट कर ली जाएगी। और दूसरा और कंडीशन क्या है कि उनको one six of the total number of votes ना मिले हों तो समझ जाइए उनकी जो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज की सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो वापस नहीं दी जाएगी। अब सवाल ये है कि ये कोटा क्या है? कोटा कुछ नहीं, मेजॉरिटी है। जैसे बाकी अलग जगह इलेक्शन होता है किसी भी राज्यसभा का, सॉरी किसी भी विधानसभा का, लोकसभा का, तो आप मेजॉरिटी कैलकुलेट करते हैं। मेजॉरिटी मतलब बहुमत, उसमें आप कैसे कैलकुलेट करते हैं? नंबर ऑफ सीट्स जो भी है, जैसे मान लीजिए बिहार है, वहाँ 243 सीट्स है, तो उसका हाफ कर देंगे आप तो कितना आ जाएगा 121.5, तो इसका राउंड फिगर ले लेंगे 122, एक बढ़ा के, तो 122 जो है जो कोई भी पार्टी लेकर आएगी आप कह देते वही विजयी हो गया, वही जीत गई। उसी तरीके से अगर कोई प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट खड़ा हुआ है तो उनको जो मेजॉरिटी के लिए जो कोटा चाहिए होता है वो है number of valid votes upon two plus one, यानी कि जो भी वैलिड वोट्स पड़े, मान लीजिए एक लाख एक वैलिड वोट पड़े हैं तो उनको दो से डिवाइड कर दीजिए तो कितना आ जाएगा 50,000.5, और इसमें प्लस वन कर दीजिए तो 50,000 प्लस वन आ जाएगा। यही कोटा है, यानी 50,001 वोट जो भी लेकर आएगा, यानी 50,001 ही कोटा है, वो मेजॉरिटी का मार्क है, बहुमत का आंकड़ा है, ये जो भी छू लेगा वो राष्ट्रपति के लिए चुना जाएगा। अब देखिए राष्ट्रपति से संबंधित जो भी चुनाव, सॉरी, राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित जो भी डिस्प्यूट होते हैं उसके लिए इलेक्शन पिटीशन फाइल किया जा सकता है। मतलब चुनाव के लिए आपको इलेक्शन पिटीशन आप फाइल कर सकते हैं। कौन पिटिशनर होगा? 20 या उससे ज्यादा इलेक्टर्स एक साथ ज्वाइन होकर के 30 दिनों के अंदर, जिस दिन भी राष्ट्रपति के चुनाव का जो रिजल्ट आया है उसकी घोषणा हो गई है ऑफिशियल गैजेट में, उससे 30 दिनों के अंदर इलेक्शन पिटीशन फाइल किया जा सकता है उन 20 बंदों के द्वारा, उन 20 इलेक्टर्स के द्वारा। वो 20 इलेक्टर्स जो है पिटिशनर के तौर पर आ सकते हैं। ये 20 इलेक्टर कहाँ फाइल करेंगे election petition? Supreme court of India में फाइल करेंगे। उन्हीं को ज्यूरिसडिक्शन दिया गया है इलेक्शन पिटीशन को ट्राई करने का, ठीक है। अब इलेक्शन पिटीशन जो है वो रिटर्न कैंडिडेट के नाम पे ही प्रेजेंट किया जाएगा। अब एक बात और, राष्ट्रपति का जो चुनाव है, ठीक है, वो तो हो गया। अब राष्ट्रपति अपने ऑफिस में एंटर करेंगे। आर्टिकल 60 में लिखा हुआ है साफ-साफ कि शपथ क्या होगी, शपथ ग्रहण जो कराया जाएगा उसका क्या प्रोसेस होगा, ओथ कैसे लिया जाएगा प्रेसिडेंट के द्वारा। तो देखिए आर्टिकल 60 के तहत जब भी ऑफिस में एंटर करेंगे प्रेसिडेंट, उससे पहले उनको एक शपथ लेनी होगी, ओथ लेना होगा, और वो ओथ उनको chief justice of India of supreme court दिलाएँगे। और वो जो मुख्य न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट के, मुख्य न्यायालय के, ठीक है, अ, सुप्रीम कोर्ट के, वो उनको ओथ दिलाएँगे। और अगर वो नहीं होंगे तो उनके अब्सेंस में सीनियर मोस्ट जज जो होंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो उनको ओथ दिलाएँगे। अब प्रेसिडेंट उस वक्त क्या स्वेयर करते हैं? वो स्वेयर करते हैं कि मैं फेथफुली एग्जीक्यूट करूँगी या करूँगा ऑफिस को, जो प्रेसिडेंट का जो ऑफिस है, ठीक है, उसको फेथफुली एग्जीक्यूट करूँगी। दूसरा, preserve, protect and defend the constitution and law. तीसरा, devote her और himself to the service and well being of the people of India. Bharat के लोगों के अच्छाई और उनकी सेवा में खुद को डिवोट करूँगी या करूँगा। ठीक। अब देखिए, जो भी एक्टिंग प्रेसिडेंट है, जब कभी आपको पता है कैजुअल वैकेंसी अगर हो जाती है राष्ट्रपति के ऑफिस में, तो उस वक्त वाइस प्रेसिडेंट या और कोई व्यक्ति उनकी जगह उनका फंक्शन डिस्चार्ज करता है प्रेसिडेंट का, क्योंकि प्रेसिडेंट का ऑफिस खाली तो नहीं रहेगा। तो उस वक्त जो व्यक्ति हैं वो व्यक्ति ओथ या अफर्मेशन यानी कि शपथ लेते हैं यही वाली शपथ जो राष्ट्रपति लेते हैं, ठीक है। आर्टिकल 56 में लिखा है टर्म ऑफ प्रेसिडेंट ऑफिस क्या है। तो देखिए 5 साल का है, जिस दिन भी राष्ट्रपति अपने ऑफिस में एंटर करते हैं वहां से 5 इयर्स का टेन्योर होता है, ऐसा आर्टिकल 56 में लिखा है। 5 साल के बाद भी प्रेसिडेंट अपने ऑफिस में रह सकते हैं, लेकिन कब तक? जब तक उनका सक्सेसर जो है वो चार्ज एज्यूम नहीं कर लेता है। जब उनके बाद जो है व्यक्ति आ जाता है, ठीक है, चार्ज अपना एज्यूम कर लेता है, तो प्रेसिडेंट अपने ऑफिस को छोड़ देते हैं। प्रेसिडेंट चाहे तो कभी भी रिजाइन कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये रेजिग्नेशन किसको सबमिट करेंगे? वो रेजिग्नेशन उपराष्ट्रपति को देंगे, ठीक है, यानी अपना त्यागपत्र किसको देते हैं? उपराष्ट्रपति को देते हैं, वाइस प्रेसिडेंट को देते हैं। एक बात और, प्रेसिडेंट को अपने पोस्ट से 5 ईयर से पहले भी रिमूव किया जा सकता है, लेकिन कैसे? प्रोसेस ऑफ इंपीचमेंट के जरिए, ठीक है। और ये प्रोसेस ऑफ इंपीचमेंट कहाँ लिखा हुआ है? आर्टिकल 61 में लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है, याद रहे आपको आर्टिकल 61। प्रोसेस ऑफ इंपीचमेंट को हिंदी में महाभियोग भी कहते हैं। प्रेसिडेंट जो है री इलेक्शन के लिए इंडिया में एलिजिबल, मैंने आपको बता दिया था, वो आर्टिकल 57 में लिखा है, ठीक है। 61 में इंपीचमेंट का प्रोसेस है। अब देखिए जो इंपीचमेंट का प्रोसेस है ये कासी जुडिशियल प्रोसीजर कहलाता है पार्लियामेंट का। ये कोर्ट में नहीं होता, बल्कि पार्लियामेंट ही खुद ही कासी जुडिशियल अथॉरिटी के तौर पर वर्क करने लगती है, फंक्शन करने लगती है। अब देखिए प्रेसिडेंट को उनके ऑफिस से इंपीचमेंट के द्वारा हटाया जा सकता है, लेकिन किस ग्राउंड पे? For violation in the constitution. ये जो वायलेशन है इसकी कहीं परिभाषा कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं दी हुई है, संविधान में नहीं दी हुई। अभी जो इंपीचमेंट का जो चार्जेस है, लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से कोई भी महाभियोग का चार्जेस शुरू कर सकते हैं, लेकिन जब कभी भी ये शुरू करेंगे तो जो भी हैं, चाहे लोकसभा या राज्यसभा, उनके कम से कम एक चौथाई सदस्य के द्वारा ये साइन किया जाएगा इंपीचमेंट का चार्जेस, और 14 दिनों का नोटिस प्रेसिडेंट को जरूर दिया जाएगा। दूसरी बात ये, जिस भी हाउस से ये चार्जेस इनिशिएट हो रहे हैं उस हाउस में 2/3 लोगों ने इस रिजोल्यूशन को कम से कम पास किया होगा, 2/3 of the total membership, 2/3 of the total membership of that house. अब एक बार अगर किसी हाउस ने चार्जेस इनिशिएट कर दिए इंपीचमेंट के लिए तो दूसरे हाउस में वो भेजेंगे। अगर लोकसभा ने किया तो लोकसभा इनिशिएट करने के बाद इसको रिजोल्यूशन पास करके राज्यसभा में भेजेगा, और अगर राज्यसभा ने चार्जेस इनिशिएट किए हैं इंपीचमेंट के तो वो चार्जेस वाला रिजोल्यूशन जो है वो लोकसभा में चला जाएगा। तो दूसरा जो हाउस होगा, जिस भी सदन में ये जाएगा, उस सदन का काम होगा कि ये चार्जेस को इन्वेस्टिगेट करना, और अगर वो इन्वेस्टिगेट करने के बाद प्रूव कर देता है चार्जेस तो और 2/3 ऑफ द टोटल मेंबरशिप से मेजॉरिटी से रिजोल्यूशन को पास कर देता है, तो उसी दिन से प्रेसिडेंट को अपने पद से हटा हुआ माना जाएगा, प्रेसिडेंट को रिमूव्ड माना जाएगा उसी डेट से। अब देख लीजिए प्रेसिडेंट का जो इंपीचमेंट का प्रोसेस है उसमें नॉमिनेटेड मेंबर्स ऑफ लोकसभा और राज्यसभा भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। याद रखिए ये चीज उनके इलेक्शन में तो नहीं था, लेकिन उनके रिमूवल में यानी इंपीचमेंट में है।
दूसरा, जो दिल्ली पुदुचेरी जे एंड के के यूनियन टेरिटरी के जो लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स हैं, उसी तरीके से बाकी जो राज्य के लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स हैं, यानी कोई भी एमएलए, चाहे वो यूनियन टेरिटरी का हो चाहे बाकी स्टेट का हो, कोई भी एमएलए इंपीचमेंट में भाग नहीं लेता। ठीक है, याद रखेंगे। अब vacancy in the president's office, देखिए राष्ट्रपति के कार्यालय में वैकेंसी हो सकती है, लेकिन कौन-कौन से केसेस में? पहला केस है अगर 5 साल का टर्म उन्होंने पूरा कर लिया हो, दूसरा रेजिग्नेशन दे दिया हो, तीसरा उनका इंपीचमेंट हुआ हो, चौथा उनकी अनफॉर्चुनेट डेथ हो गई हो, और पांचवा उनको ऑफिस के लिए डिस्क्वालीफाइड माना गया हो या उनका इलेक्शन ही वाइड डिक्लेयर कर दिया गया। देखिए केस नंबर 1 जो है, अगर 5 साल का टर्म उन्होंने पूरा कर लिया है तो केस नंबर 1 के लिए इलेक्शन जो है वो कब होना चाहिए? बिफोर एक्सपायरी ऑफ 5 इयर्स तक। हमेशा राष्ट्रपति का चुनाव 5 साल पूरा होने से पहले ही करा लेना चाहिए। दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा जो केस है ये तो अपने हाथ में है नहीं। अगर ये होता है तो ऐसे केस में क्या करेंगे? ऐसे केस में जिस दिन भी वैकेंसी हुई है उसके 6 महीने के अंदर, 6 मंथ्स के अंदर इलेक्शन करा लिए जाने चाहिए, और तब तक उस केस में वाइस प्रेसिडेंट जो है आर्टिकल 65 के तहत प्रेसिडेंट के तौर पर फंक्शन करेंगे। नेक्स्ट है, अगर कोई भी सिटिंग प्रेसिडेंट बीमार हो जाते हैं, चाहे किसी भी कारण से ऑफिस में एब्सेंट होते हैं, तो उस दौरान वाइस प्रेसिडेंट ही फंक्शंस डिस्चार्ज करते हैं प्रेसिडेंट का। अगर वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है सुप्रीम कोर्ट के, वो प्रेसिडेंट के तौर पर कर, अ, रहेंगे। और अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी नहीं है तो सीनियर मोस्ट जज जो होंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो प्रेसिडेंट के तौर पर फंक्शन करेंगे। अब देखिए पावर्स और फंक्शंस क्या है। Executive powers, legislative powers, financial powers, judicial powers, diplomatic powers, military powers और इमरजेंसी पावर्स, इन सात कैटेगराइज, सात कैटेगरीज में पावर्स एंड फंक्शंस को यहाँ पर डिवाइड किया गया है। एग्जीक्यूटिव पावर्स को देख लीजिए, जितने भी एग्जीक्यूटिव एक्शंस होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, वो सब आर्टिकल 53 के अनुसार प्रेसिडेंट के नाम यानी राष्ट्रपति के नाम से ही एग्जीक्यूटिव एक्शन होते हैं। एग्जीक्यूटिव एक्शंस के लिए जो रूल बनाते हैं वो रूल भी राष्ट्रपति के नाम से ही बनते हैं। तीसरा, वो प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं। प्राइम मिनिस्टर ही नहीं बल्कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के जितने मिनिस्टर्स हैं वो सबको भी अपॉइंट करते हैं। कौन? प्रेसिडेंट। अटॉर्नी जनरल को भी प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। और प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और अटॉर्नी जनरल, ये सभी लोग उनके प्लेजर के ड्यूरिंग ही ऑफिस होल्ड करते हैं। अब आपको एक बात और बताऊं कि जो गवर्नर ऑफ स्टेट हैं, ठीक है, वो और सीएजी और चीफ इलेक्शन कमिश्नर और other election commissioners, UPSC chairman and members, finance commission के चेयरमैन एंड मेंबर्स, इन सबको भी अपॉइंट करते हैं कौन? राष्ट्रपति। डायरेक्टली एडमिनिस्टर करते हैं वो यूनियन टेरिटरी को। किसके थ्रू? एडमिनिस्ट्रेटर। आपने सुना ही होगा यूटीज में एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, कुछ यूटी में लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं और कुछ यूटी में एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटर हो या लेफ्टिनेंट गवर्नर, उसके थ्रू एडमिनिस्ट्रेशन इनके हाथ में होता है। किनके हाथ में?
राष्ट्रपति के हाथ में। देखिए एडमिनिस्ट्रेटर जो है उनके थ्रू तो ये डायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं, कहाँ का? यूनियन टेरिटरीज का। और ये एडमिनिस्ट्रेटर को भी कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। एक बात और, आर्टिकल 78 के तहत राष्ट्रपति जब भी चाहें तो प्राइम मिनिस्टर से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। किसकी? तो यूनियन गवर्नमेंट के एडमिनिस्ट्रेशन की, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के डिसीजन की और लेजिस्लेशन के प्रपोजल की। ठीक है, एससी, एसटी या ओबीसी के कंडीशंस को देखने के लिए अपॉइंट भी कर सकते हैं कमेटी को, और इंटर स्टेट काउंसिल को भी अपॉइंट करते हैं, जो अंतर्राज्यीय परिषद होते हैं उनको भी अपॉइंट करते हैं। कौन? राष्ट्रपति। अब देखिए किसी भी एरिया को शेड्यूल्ड एरिया डिक्लेयर कर सकते हैं और उनके पास शेड्यूल्ड एरिया और ट्राइबल एरिया से रिलेटेड जो एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है, उसका पावर प्रेसिडेंट के पास है। अब लेजिस्लेटिव पावर क्या है, यानी विधायी शक्तियां क्या हैं, वो देख लीजिए। देखिए आर्टिकल 85 के तहत राष्ट्रपति पार्लियामेंट को प्रोरोग कर सकते हैं, सम्मन कर सकते हैं या भंग यानी डिसॉल्व भी कर सकते हैं। अब देखिए 85 टू बी ये कहता है कि प्रेसिडेंट लोकसभा को तभी डिसॉल्व कर सकते हैं जब मिनिस्टर्स के काउंसिल की, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस दी जाए, और ये जो है आर्टिकल 74(1 के तहत दी जाती है। अब देखिए आपने ज्वाइंट सिटिंग के बारे में तो सुना ही होगा। ज्वाइंट सिटिंग जो होगी, यानी जो कंबाइंड सिटिंग होती है, सेशन होता है ना, कंबाइंड सेशन दोनों का, किसका, लोकसभा और राज्यसभा का, वो भी हो सकता है राष्ट्रपति सम्मन कर दें आर्टिकल 108 के तहत। तो वो क्या समन करेंगे कि ज्वाइंट सिटिंग होगी both the houses of parliament की, लेकिन ऐसे ज्वाइंट सिटिंग में लोकसभा के स्पीकर जो हैं वही प्रिसाइड करते हैं, ठीक है, यानी वही अध्यक्ष होते हैं ज्वाइंट सिटिंग का। अब एक बात और, can address the parliament at the start of the first session after each general election. देखिए जब भी जनरल इलेक्शन होगा ना लोकसभा का, तो उसके बाद जो पहला सेशन होगा उस वक्त राष्ट्रपति अपना एड्रेस करेंगे पार्लियामेंट को, और जब भी साल का पहला सेशन होगा वो भी राष्ट्रपति ही एड्रेस करेंगे, ऐसा आर्टिकल 87 में लिखा हुआ है। ये सब इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, इसीलिए मैं आपको बीच में बता रहा हूँ, इसमें ध्यान से देख लें, ये सब आर्टिकल 108, ठीक है, आर्टिकल 87, ये सब पूछा जाता है। राष्ट्रपति जो है 12 मेंबर्स ऑफ राज्यसभा को नॉमिनेट कर सकते हैं और ऐसे लोगों को नॉमिनेट करते हैं जिनको स्पेशल नॉलेज हो या प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हो, लिटरेचर, साइंस, आर्ट या सोशल सर्विस। अब देखिए इलेक्शन कमीशन के सलाह के अनुसार, उनके कंसल्टेशन के साथ में राष्ट्रपति जो हैं वो एमपी के डिस्क्वालिफिकेशन के क्वेश्चंस को डिसाइड करते हैं, ठीक है। इलेक्शन कमीशन के कंसल्टेशन में प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं एमपी के डिस्क्वालिफिकेशंस के क्वेश्चन को। और कुछ बिल्स ऐसे होते हैं जो पार्लियामेंट में तभी इंट्रोड्यूस किए जाएंगे जब प्रायर रिकमेंडेशन या परमिशन ली गई हो राष्ट्रपति की।
ठीक है, ये भी उनके लेजिस्लेटिव पावर में ही आता है, प्रेसिडेंट के लेजिस्लेटिव पावर में ही आता है। जैसे कि अगर मान लीजिए किसी राज्य की बाउंड्री को अल्टर करना है, चेंज करना है, या फिर नया राज्य बनाना है, तो आपको प्रायर परमिशन लेनी पड़ेगी। किसकी? राष्ट्रपति की। एक बिल तभी पास होकर के एक्ट बनेगा, यानी लॉ बनेगा पार्लियामेंट का, जब प्रेसिडेंट उस पर हामी भरेंगे, साइन करेंगे, प्रेसिडेंट का असेंट लगेगा। ठीक है, अब देखिए वीटो पावर क्या है, वो अंडर आर्टिकल ट्रिपल वन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ जाता है। आर्टिकल 111 ये कहता है कि जब कभी भी बिल पार्लियामेंट से पास होने के बाद प्रेसिडेंट के सामने आता है तो उनके पास तीन ऑप्शन होते हैं। पहला, चाहे वो बिल को होल्ड कर लें, सॉरी बिल पे साइन कर लें। दूसरा, वो बिल को होल्ड कर लें। होल्ड करने को एब्सोल्यूट वीटो कहते हैं अगर उन्होंने बिल को होल्ड किया। लेकिन अगर उन्होंने कोई भी एक्शन नहीं लिया बिल, बिल पे, तो इसका मतलब उन्होंने जस्ट उसको पॉकेट में रख लिया, ठीक है, उस पर बिना एक्शन के उसको रख लिया, तो उसको पॉकेट वीटो कहते हैं। ठीक है, या फिर अगर वो चाहें तो वो बिल को रिटर्न भी कर सकते हैं, लेकिन मनी बिल को रिटर्न नहीं कर सकते। ठीक है, बिल को कहाँ रिटर्न करेंगे? फिर से पार्लियामेंट में रिटर्न कर देंगे कि आप रिकंसीडर करो बिल को। लेकिन ध्यान रहे, अगर बिल को रिकंसीडर करने के बाद विथ या विदाउट अमेंडमेंट पार्लियामेंट का हाउस दोबारा से इसी बिल को पास करके प्रेसिडेंट के पास भेज देता है तो प्रेसिडेंट को उसको रेटिफाई करना ही होता है, तब वो उसको रिजेक्ट नहीं कर सकते। Forty fourth constitutional amendment act 1978 जो है वो रिकंसिडरेशन करने का पावर देता है। ठीक है, अब देखिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स हैं उनको तो राष्ट्रपति को रेटिफाई करना ही होता है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स को राष्ट्रपति कभी रिजेक्ट या रिटर्न नहीं कर सकते। Presidential veto legislation of states में भी लागू होती है। आपको पता है जब भी लेजिस्लेटिव असेंबली या अगर लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है कहीं, तो स्टेट लेजिस्लेशन का जो भी बिल है वो लेजिस्लेचर से पास होने के बाद जब गवर्नर के पास जाता है और गवर्नर उस पर अपनी एसेंट लगाते हैं, साइन करते हैं, तभी वो बिल लॉ बन जाता है, यानी एक्ट बन जाता है स्टेट का। आर्टिकल 200 के तहत प्रेसिडेंशियल वीटो का जो पावर है प्रेसिडेंट के पास होता है। कैसे? देखिए, गवर्नर के पास जब बिल आया तो गवर्नर ने अगर उसको रिजर्व कर लिया, किसके लिए? राष्ट्रपति के लिए, कि हाँ मैं इसको प्रेसिडेंट को कंसिडरेशन के लिए भेजूंगा, तो अगर गवर्नर ने ऐसा किया, यानी राज्यपाल ने ऐसा किया, तो प्रेसिडेंट के पास अब तीन ऑप्शन है। एक, या तो वो एसेंट लगा दें, अपनी हामी भर दें उस बिल पे। दूसरा, या तो वो विथहोल्ड कर दें, जिसको आप एब्सोल्यूट वीटो कहते हैं। तीसरा, वो गवर्नर को डायरेक्ट करें कि बिल रिटर्न कर दो, लेकिन मनी बिल को रिटर्न नहीं कर सकते। ठीक है, रिटर्न किसके लिए? स्टेट लेजिस्लेचर को रिकंसिडर करने के लिए। लेकिन ध्यान रहे, यहां पर रिकंसिडर करने के बाद अगर दोबारा से स्टेट लेजिस्लेचर पास करके उस बिल को प्रेसिडेंट के पास भेजती है तो प्रेसिडेंट बाउंड नहीं होंगे उसको साइन करने के लिए। ठीक है, अब एब्सोल्यूट वीटो अब तक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लगाया था पेप्सू अप्रोप्रिएशन बिल 1954 पे। अब तक पॉकेट वीटो जो है ज्ञानी जैल सिंह के द्वारा अब तक लगाया गया है Indian post office amendment bill 1986 पे। ठीक है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, कभी एमसीक्यू में आ सकता है। ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो प्रेसिडेंट का है वो अंडर आर्टिकल 123 क्या है उसको देख लीजिए। देखिए ऑर्डिनेंस इशू कर, कर सकते हैं प्रेसिडेंट कब, जब पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज या पार्लियामेंट का कोई भी एक हाउस सेशन में ना हो तब ऑर्डिनेंस इशू कर सकते हैं आर्टिकल 123 के तहत। ये एग्जाम में आता है आर्टिकल, इसको ध्यान में देखें, ध्यान से देख लीजिए। अब देखिए प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस तभी बना सकते हैं जब वो सेटिस्फाइड हो कि हाँ ऐसे सर्कमस्टेंसेज एग्जिस्ट करते हैं कि ऑर्डिनेंस बनाना जरूरी है। तो कूपर केस जो 1970 का है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि प्रेसिडेंट का जो सेटिस्फैक्शन है कि हाँ सर्कमस्टेंसेज ऐसे एग्जिस्ट करते हैं या नहीं, उसको क्वेश्चन कर सकते हैं। किस ग्राउंड पे? मालाफाइड ग्राउंड पे। ठीक है, अब ऑर्डिनेंस जो भी प्रेसिडेंट के द्वारा इशू किया जाएगा वो जब कभी भी पार्लियामेंट का हाउस रीअसेंबल करेगा तो उस वक्त उसके सामने, उस हाउस के सामने वो बिल रखा जाएगा। अगर बिल को अप्रूव कर दिया दोनों हाउसेज ने, लोकसभा राज्यसभा दोनों ने कर दिया, तो वो जो ऑर्डिनेंस है वो एक्ट बन जाएगा। लेकिन अगर उन्होंने डिसअप्रूव कर दिया लोकसभा या राज्यसभा, लोकसभा राज्यसभा ने, तो उस वक्त वो ऑपरेट नहीं होगा। और अगर कोई भी एक्शन नहीं लिया गया संसद के द्वारा यानी लोकसभा राज्यसभा के द्वारा उस ऑर्डिनेंस पे, तो 6 वीक्स फ्रॉम the reassembly of parliament के डेट से वो अपने आप एक्सपायर हो जाएगा, सीज हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब आप समझ गए कि पार्लियामेंट जब रीअसेंबल करती है और उस पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता है ऑर्डिनेंस पे, तो 6 हफ्ते तक यानी 6 वीक्स तक कोई ऑर्डिनेंस चल सकता है। तो अगर मैक्सिमम लाइफ आपसे पूछी जाए कि एक ऑर्डिनेंस की कितनी होगी, तो देखिए संसद का जो अधिवेशन होता है, जो, अ, सेशंस होते हैं पार्लियामेंट के, सॉरी सेशंस होते हैं पार्लियामेंट के, उनके बीच का जो गैप होता है, दो सेशन के बीच का गैप 6 महीने से ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो 6 मंथ्स यहाँ पर हो गया और 6 वीक्स अभी आपको मैंने बताया ही, 6 वीक्स जो है वो 6 वीक्स क्या है, 6 वीक्स है आपका from the reassembly of parliament. तो ये 6 मंथ्स और 6 वीक्स मैक्सिमम लाइफ होगी किसकी, ऑर्डिनेंस की। अब फाइनेंशियल पावर की बात करते हैं। देखिए फाइनेंस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट करने का जो पावर है वो प्रेसिडेंट के पास है। एवरी 5 इयर्स प्रेसिडेंट ऐसा करते हैं। फाइनेंस कमीशन को आर्टिकल 280 के तहत कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। किस लिए? सेंटर और स्टेट यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच रेवेन्यू जो है, राजस्व है, उसका बंटवारा कैसे होगा उसके रिकमेंडेशन के लिए, उसके अनुमोदन के लिए। ठीक है, जो मनी बिल्स हैं वो बिना रिकमेंडेशन के, प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन के कभी भी इंट्रोड्यूस नहीं किए जाते हैं पार्लियामेंट में। और जो यूनियन बजट है, यूनियन बजट करके कहीं नहीं लिखा है कॉन्स्टिट्यूशन में, हर जगह एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही लिखा है। तो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो, अ, ले किया जाता है पार्लियामेंट में, वो राष्ट्रपति के कहने के बाद ही होता है ऐसा, ठीक है। दूसरा ये demand for a grant can be made only with her और his recommendation. देखिए राष्ट्रपति अगर रिकमेंड करेंगे तभी demand for a grant can be made, और राष्ट्रपति ही कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया से एडवांसेस ले सकते हैं। अब देखिए जुडिशियल पावर क्या है राष्ट्रपति के पास, प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करेंगे, यही नहीं सुप्रीम कोर्ट के सभी जजेस और हाई कोर्ट के भी सभी जजेस को अपॉइंट कौन करते हैं, प्रेसिडेंट। और दूसरा अंडर आर्टिकल 143 जब कभी भी प्रेसिडेंट को लगता है प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकते हैं किसी भी क्वेश्चंस ऑफ लॉ पे। लेकिन क्वेश्चंस ऑफ लॉ पे जब अंडर आर्टिकल 143 प्रेसिडेंट एडवाइस लेते हैं सुप्रीम कोर्ट से, तब वो एडवाइस यानी वो सलाह राष्ट्रपति पर बाध्य नहीं होती है, राष्ट्रपति पर बाइंडिंग नहीं होती, ठीक है। अब पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट क्या है, देखिए एग्जाम में कई बार आ जाता है ये कौन से आर्टिकल के तहत है, तो आप याद रखेंगे आर्टिकल 72 में क्षमा देने का जो अधि-, अधिकार है, जो पावर है, शक्ति है राष्ट्रपति की, वो है दी हुई, ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 72 आर्टिकल 72 में दिया हुआ है। अब देखिए प्रेसिडेंट जो है पार्डन ग्रांट कर सकते हैं, क्षमा दे सकते हैं, किसको, ऐसे किसी भी व्यक्ति को जिसको कोर्ट मार्शल की, कोर्ट मार्शल के तहत सजा मिली हो या किसी यूनियन लॉ के तहत सजा मिली हो या डेथ पेनल्टी मिली हो। तो पांच तरह की, अ, क्षमा होती है। पहला है पार्डन। पार्डन का मतलब होता है कि कंप्लीटली उनको सारे सेंटेंस से, सारी सजाओं से मुक्त कर दिया, ठीक है। कम्यूटेशन, कम्यूटेशन का मतलब कोई लाइटर फॉर्म यानी कि कोई हल्की सजा दे दी। जैसे मान लीजिए किसी को डेथ पेनल्टी मिली थी तो उसको कम्यूट करके कम्यूटेशन के तहत उसको जो है 10 साल की सजा कर दी, 14 साल की सजा, ऐसे। रेमिशन, रेमिशन का मतलब होता है पीरियड ऑफ सेंटेंस यानी कि सजा की अवधि जो है ना घटा दी गई। मान लीजिए अगर किसी को 14 साल की सजा मिली हो तो उसकी सजा छोटी करके 4 साल की, 10 साल की, 7 साल की ऐसे कर दी गई, इसको रेमिशन कहते हैं। रिस्पाइट, रिस्पाइट का मतलब होता है अगर मान लीजिए कोई स्पेशल फैक्ट है, जैसे कि कोई व्यक्ति दिव्यांगजन है, डिजेबिलिटी है किसी में, या फिर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, तो उनको रिस्पाइट के तहत लेसर सेंटेंस उनको अवार्ड करेंगे, उनको सजा जो है उनकी छोटी कर देंगे, ठीक है। रिप्राइव, रिप्राइव का मतलब होता है stay of the execution of a sentence. मान लीजिए कोई सजा मिली हो तो तत्काल उसको स्टे उस पर लगा दिया, रिप्राइव कहते हैं उसको, ठीक है। अब देखिए गवर्नर के पास भी क्षमा का पावर होता है, ठीक है, लेकिन गवर्नर के पास ये पावर आर्टिकल 161 के तहत होता है। और यहां पर दो बातें आपको याद रखनी है। कोर्ट मार्शल की जो सजा होती है यानी मिलिट्री कोर्ट के तहत जो सेंटेंसेस सुनाए जाते हैं उसके, उसको जो है गवर्नर कभी पार्डन नहीं कर सकते। और दूसरा, गवर्नर कभी डेथ सेंटेंस को पूरी तरह पार्डन नहीं कर सकते। हाँ, इसको कम्यूट जरूर कर सकते हैं, कम्यूट मतलब लाइटर फॉर्म जरूर दे सकते हैं इसका, ठीक है। अब देखिए डिप्लोमेटिक पावर क्या है। प्रेसिडेंट इंडिया को इंटरनेशनल फोरम में रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे कि यूनेस्को है ना, इंटरनेशनल फोरम है, इन सब में प्रेसिडेंट इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। दूसरा, अपने जो डिप्लोमेट्स हैं यानी कि एम्बेसडर्स हैं, हाई कमिश्नर्स हैं, उनको भेजते हैं कहाँ, दूसरे देशों में, ठीक है, राजदूत जिनको आप कहते हैं। इंटरनेशनल ट्रीटीज यानी जो अंतर्राष्ट्रीय समझौते होते हैं, ठीक है, उनको भी इंडिया के द्वारा जो भी ऐसे होंगे वो सब राष्ट्रपति के बिहाफ में ही होते हैं और उसमें पार्लियामेंट का अप्रूवल जरूर लिया जाता है। अब देखिए मिलिट्री पावर्स क्या है। मिलिट्री पावर है कि प्रेसिडेंट जो है सुप्रीम कमांडर होते हैं डिफेंस फोर्सेज ऑफ इंडिया के, और प्रेसिडेंट ही जो है अपॉइंट करते हैं chiefs of the army, navy और एयरफोर्स के चीफ को, ठीक है। प्रेसिडेंट वार को डिक्लेयर भी कर सकते हैं और पीस भी कंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन हाँ ये पार्लियामेंट में अप्रूवल इसका लेना होता है। अब इमरजेंसी पावर्स क्या है, देखिए इस पे मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप जाकर मेरे चैनल पे इसको वॉच कर सकते हैं, इमरजेंसी का वीडियो है, ठीक है, मैंने उसको डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है, ज़्यादा लंबा नहीं है, 15-20 मिनट का, आप उसको अच्छे ढंग से देख सकते हैं। जिसमें नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352 के तहत प्रेसिडेंट प्रोक्लेम कर सकते हैं। प्रेसिडेंट रूल जो है आर्टिकल 356 और 365 के तहत लगाया जाता है। यहाँ पे मैं डिटेल में इसलिए नहीं बताऊँ क्योंकि मैंने उसमें अच्छे ढंग से बिल्कुल बताया, आप उसको देख सकते हैं। आर्टिकल 360 के तहत फाइनेंशियल इमरजेंसी प्रेसिडेंट इंपोज कर सकते हैं, ठीक है, प्रोक्लेम कर सकते हैं। अब देखिए प्रेसिडेंट को क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स से इम्यूनिटी दी गई है, प्रेसिडेंट को भी और गवर्नर को भी। किस आर्टिकल के तहत? तो आर्टिकल 361 क्लास 2, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप, ठीक है। आर्टिकल 361 क्लॉज 1 के तहत सिविल प्रोसीडिंग्स जो है वो इंस्टीट्यूट की जा सकती है प्रेसिडेंट या गवर्नर के अगेंस्ट में। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर, वीडियो को लाइक शेयर और।